In display fingerprint reader H D R ten super AMOLED display stereo speaker और प्रीमियम डिज़ाइन ये सब फीचर हमारी best phone under 15000 की लिस्ट में है। हेलो दोस्तों, the phone page channel पर आपका स्वागत है। चाहे आप अपने फोन को गेमिंग के लिए यूज करते हो, फोटोग्राफी या फिर अपनी फेवरेट सीरीज बिंज वॉचिंग के लिए, हमारी अगस्त 2021 की अपडेटेड लिस्ट में आपके लिए परफेक्ट बेस्ट फोन अवेलेबल है। अगर आप किसी भी फोन में इंटरेस्टेड है तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके उस फोन को फौरन ही परचेस कर सकते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप इस फोन के साथ साथ किसी भी आइटम पर डिस्काउंट्स और स्पेशल ऑफर चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी जरूर ज्वाइन करें, जहां हम रोज लेटेस्ट ऑफर पोस्ट करते हैं। तो गाइस, आप बिना देर करे हम best phone under 15000 का काउंटडाउन शुरू करते हैं। हमारा पहला फोन 6000 mAh की बैटरी और बेस्ट इन क्लास डिस्प्ले की वजह से बिंज मॉन्स्टर का नाम दिया गया है। नंबर फाइव पर है Samsung Galaxy M32। Phone का डिजाइन Samsung के दूसरे पॉपुलर मिड रेंज फोन से काफी सिमिलर है। इसका बैक प्लास्टिक का है जिस पर स्ट्राइप पैटर्न और रिफ्लेक्टिव कोटिंग का यूज किया गया है। फोन होल्ड करने में कंफर्टेबल है और फोन की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। फोन के राइट साइड पर वॉल्यूम बटन है, इसके जस्ट नीचे फिंगरप्रिंट सेंसर है जो कि स्टैंडर्ड क्वालिटी का है। फोन के लेफ्ट साइड पर सिम ट्रे है जिसके अंदर दो SIM plus SD card slot देखने को मिलता है। टॉप साइड पे कुछ नहीं है, बॉटम में मोनो स्पीकर है, उसके साइड में चार्जिंग पोर्ट है और हेडफोन जैक है। हमारे पास लाइट ब्लू कलर वेरिएंट है, इस पे लाइट शाइन करने पर हमें लाइंस में रेनबो इफेक्ट दिखता है। फोन की बिल्ड क्वालिटी ओके है, मगर इसकी थिकनेस काफी ज्यादा है। मोटा होने का एक फायदा ये भी है कि इसकी वजह से इसका कैमरा बम देखने को नहीं मिलता है। मगर आजकल इस रेंज में पंच होल डिस्प्ले बहुत ही कॉमन हो गए हैं, लेकिन Samsung अभी भी मिड रेंज फोन्स में अपना पुराने स्टाइल का नॉच ही ऑफर करता है। Samsung के फोन सबसे बेस्ट मोबाइल डिस्प्ले के साथ आते हैं। इसमें 6.4 इंच की सुपर एमोलेड स्क्रीन दी गई है जिसका रेजोल्यूशन 1080 इंटू 2400 है, जो कि आपको 411 ppi की पिक्सल डेंसिटी देता है। इसका वीविंग एंगल बहुत ही अच्छा है और कलर रिप्रोडक्शन बहुत ही एक्यूरेट है। गैलेक्सी M32 में आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले मिलेगा और स्क्रीन की पीक ब्राइटनेस 800 निट्स तक जाती है, जो कि आपको आउटडोर यूजेस में बहुत मदद करेगी। एंड Samsung Galaxy M32 का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 83.9% का है। स्क्रीन की प्रोटेक्शन के लिए गोरिल्ला ग्लास 5 का यूज किया गया है, यानी फोन गिरने पर भी स्क्रीन टूटने का खतरा नहीं रहेगा। फोन की मोटाई और वेट के पीछे की वजह इसकी मैसिव बैटरी है। M thirty two six thousand M H की बड़ी बैटरी के साथ आता है, जो कि हमारी लिस्ट के फोन्स में सबसे ज्यादा है। ये बैटरी आपको हैवी यूज पे भी बिना चार्ज करे इजीली दो दिन तक चल जाएगी। साथ ही बॉक्स में 15 वाट का फास्ट चार्जर भी इंक्लूडेड है, जो कि आपको इस बैटरी को जल्दी चार्ज करने में मदद करेगा। इस वजह से Samsung ने M thirty two को बिंज मॉन्स्टर का नाम दिया है। M thirty two Helio G eighty के साथ आता है। इस 12 नैनोमीटर मीडियाटेक के प्रोसेसर में 8 कोर है, जिसमें से 2 कोर 2 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है और 6 कोर 1.8 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है। ये प्रोसेसर ओरिजिनली फेब 2020 में रिलीज हुआ था और सिर्फ अंडर 10,000 के रेंज के फोन्स में ही देखने को मिलता है। M32 का प्रोसेसर इसका सबसे वीक पॉइंट है। Samsung ने फोन में 90 हर्ट्ज की स्क्रीन तो दी है, मगर इस रिफ्रेश रेट पर Helio G80 काफी स्ट्रगल करता है। अगर Samsung ने बेहतर प्रोसेसर दिया होता तो ये फोन हमारी लिस्ट में नंबर वन पर भी हो सकता था।
BGMI में ग्राफिक सेटिंग HD तक जाती है और फ्रेम रेट हाई तक जाता है। गेम प्ले के दौरान हमें कुछ फ्रेम ड्रॉप देखने को मिले हैं। HD setting पर गेम का एक्सपीरियंस ज्यादा स्मूथ नहीं है, मगर सेटिंग लोअर करने पर आपको बेहतर एक्सपीरियंस मिल सकता है। वन यूआई में गेम को एनहेंस करने के लिए गेम बूस्ट मोड भी अवेलेबल है, मगर आप हैवी गेमर है तो हम आपको ये फोन रिकमेंड नहीं करेंगे। M32 का एंटुटू स्कोर one lakh sixty nine thousand eight eleven का है, जो कि हमारे बेस्ट फोन की लिस्ट में सारे फोन में से सबसे कम है। सॉफ्टवेयर की बात करें तो M thirty two one U I के लेटेस्ट वर्जन 3.1 के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड 11 पर बेस्ड है। वन यूआई बहुत ही clear and well design OS है और वीक प्रोसेसर होने के बाद भी इसकी फर्स्ट पार्टी ऐप बहुत ही अच्छा परफॉर्म करती है। मगर अब Samsung भी दूसरी कंपनीज की तरह काफी सारी प्री इंस्टॉल ऐप भी बंडल करने लगा है, जिसकी वजह से फोन में क्लटर बहुत बढ़ जाता है और ये ऐप्स काफी स्लो परफॉर्म करती है। हम रिकमेंड करेंगे कि आप कोई भी Samsung का फोन लेते हैं तो इन थर्ड पार्टी ऐप्स को फॉरन इंस्टॉल कर दे। M thirty two quad camera setup के साथ आता है। इसका मेन 64 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल camera है, जिसका अपर्चर है बाय 1.8 है। इसके साथ फोन में 123 डिग्री का 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल camera भी है, जिसका अपर्चर है बाय 2.2 है। साथ ही फोन में 2 मेगापिक्सल का मैक्रो camera भी दिया गया है एंड लास्ट camera जो कि 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग camera है। Samsung M32 में 20 मेगापिक्सल का सेल्फी camera दिया गया है, जिसका अपर्चर है बाय 2.2 है। Samsung Galaxy M32 दो कलर ऑप्शन के साथ आता है, black and light blue. Galaxy M32 exclusively Amazon dot in पर अवेलेबल है। M32 में हमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं। इसका फर्स्ट वेरिएंट जो कि फोर जीबी की रैम एंड सिक्सटी फोर जीबी की रोम के साथ आता है, इसकी प्राइसिंग 14,999 की है। एंड इसका सेकंड वेरिएंट जो कि सिक्स जीबी की रैम एंड वन ट्वेंटी एट जीबी के स्टोरेज के साथ आता है, इसकी प्राइसिंग 16,999 की है। हमारा नेक्स्ट फोन अपने unique and light weight design और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट के लिए जाना जाता है। इस फोन की वैल्यू फॉर मनी बहुत ही हार्ड टू बीट है, जिसकी वजह से इतने टाइम बाद भी ये फोन हमारे बेस्ट फोन की लिस्ट में बना हुआ है। नंबर फोर पर है Oppo F17। Oppo F17 हमारी लिस्ट का सबसे यूनिक लुकिंग फोन है। इसका लेदर फील बैक डिजाइन इसको हाई एंड और लग्जरी फील देता है। ये बहुत ही स्लिम फोन है और सरप्राइजिंगली लाइट वेट भी है, मगर इसके बाद भी इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। फोन को होल्ड करने पर नोटबुक जैसा फील होता है। यूजुअली हमें फोन के प्रोटेक्शन के लिए कवर यूज करना पड़ता है, जो कि फोन को ज्यादा मोटा और हैवी कर देता है। लेकिन Oppo F17 के नेचुरल लुकिंग डिजाइन की वजह से फोन के बैक पर फिंगरप्रिंट के निशान नहीं आते हैं और साथ ही स्क्रैचेस का डर भी नहीं रहता है, इसलिए F17 को बिना कवर के इजीली यूज किया जा सकता है। Oppo F17 6.44 इंच की सुपर एमोलेड स्क्रीन के साथ आता है, जिसका रेजोल्यूशन 1080 इंटू 2400 है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस और कलर रिप्रोडक्शन बहुत ही अच्छा है। फोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट है, जो कि इसके इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट रीडर को हमेशा हाईलाइट्स करता है और स्क्रीन लॉक होने पर भी फोन को क्लासी लुक देता है। एमोलेड स्क्रीन होने की वजह से इसकी बैटरी भी बचती है। इन डिस्प्ले सेंसर इस प्राइस पॉइंट पर हमें बहुत ही कमी से देखने को मिलते हैं। ये एक ऐसा फीचर है जो Oppo high end premium phone में से अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के प्राइस रेंज में ले आया है। इस फिंगरप्रिंट की स्पीड और क्वालिटी काफी अच्छी है और सेंसर का प्लेसमेंट भी सारे हैंड साइज के लिए कंफर्टेबल है।
फोन के राइट साइड पर पावर बटन है, लेफ्ट साइड पे सिम ट्रे है जिसमें डुअल फोर जी सिम का सपोर्ट है और डेडिकेटेड एसडी कार्ड स्लॉट भी है। इसके जस्ट नीचे वॉल्यूम बटन है, टॉप साइड एम्प्टी है, बॉटम साइड पर इसका सिंगल स्पीकर दिया गया है जो कि डिसेंट क्वालिटी का है, यूएसबी चार्जिंग पोर्ट और 3.5 mm हेडफोन जैक। F17 की डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए गोरिल्ला ग्लास 3 का यूज किया गया है। इस स्क्रीन के टॉप में ड्यू ड्रॉप नॉच देखने को मिलती है जिसके अंदर इसका 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा जिसका अपर्चर एफ बाई टू है। फोन में क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। इसका मेन 16 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा है जिसका अपर्चर एफ बाई टू है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी दिया गया है जिसका अपर्चर एफ बाई टू है। एंड फोन में टू टू मेगापिक्सल के दो डेप्थ सेंसिंग कैमरास भी दिए गए हैं। परफॉर्मेंस की बात करें तो Oppo F17 में स्नैपड्रैगन 662 चिपसेट यूज करा गया है। ये प्रोसेसर 11 नैनोमीटर पर बेस्ड है जिसके 4 कोर 2 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है और 4 कोर 1.8 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है और जीपीयू के लिए एड्रीनो 610 का यूज किया गया है। इस फोन पर गेमिंग का एक्सपीरियंस भी बहुत ही अच्छा है। कॉल ऑफ ड्यूटी में ग्राफिक्स सेटिंग हाई तक जाती है और फ्रेम रेट भी हाई तक जाता है। कॉल ऑफ ड्यूटी बिना किसी प्रॉब्लम के चलता है और इसकी स्क्रीन पर गेम्स के ग्राफिक बहुत ही अच्छे नजर आते हैं। फोन कलर ओएस 7.2 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 10 पर बेस्ड है। इसमें बेस एसेंशियल ऐप्स ही प्री इंस्टॉल आती है। Oppo का कलर ओएस पहले काफी बेकार ओएस माना जाता था और यूज करने में बहुत ही लैगी था, बट Oppo ने कलर ओएस के लेटेस्ट वर्जन के साथ काफी बड़ा इंप्रूवमेंट करा है। अगर आपको पुराना कलर ओएस पसंद नहीं था तो आप इसका लेटेस्ट वर्जन को ट्राई करके जरूर देखें। फोन में 4500 mAh की बैटरी दी गई है जो कि थोड़ी कम लग सकती है, बट हमारे एक्सपीरियंस में फुल डे इजीली चल सकती है। F17 में Oppo की 30 वॉट की वूक फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी है और इसके साथ 30 वॉट का फास्ट चार्जर इंक्लूडेड आता है। F17 सिर्फ 53 मिनट्स में 100% तक चार्ज हो जाता है। Oppo F17 तीन कलर ऑप्शन के साथ आता है, navy blue, classic silver and dynamic orange. Oppo F17 के six G B RAM one twenty eight G B ROM वाले वेरिएंट की प्राइस 14,999 है और इसका eight G B RAM and one twenty eight G B ROM वाले वेरिएंट 15,999 में अवेलेबल है। इस फोन का प्राइस थोड़ा ऊपर नीचे होता है और आपको इससे ज्यादा भी दिख सकता है। ऐसा होने पर आप सेल का इंतजार कर सकते हैं या फिर अपने नियरेस्ट ऑफलाइन स्टोर से भी बाय कर सकते हैं। अगर आपको सबसे अलग और हटके फोन चाहिए तो Oppo F17 आपके लिए बेस्ट है। ये प्रीमियम फीलिंग वाला फोन है। इसका डिजाइन और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट रीडर इसको हाई एंड फोन को भी अच्छी टक्कर दे सकते हैं और इसके स्पेक्स भी बहुत ही कॉम्पिटेटिव है। दोस्तों एयरटेल और जियो अपनी 5G सर्विसेज पूरे इंडिया में जल्दी शुरू करने वाली है और अगर आप इन सर्विसेज का फायदा फौरन उठाना चाहते हैं तो आपके लिए नेक्स्ट फोन परफेक्ट रहेगा। ये फोन अंडर 15,000 की रेंज में first and only 5G smartphone है। ये बहुत ही फ्रेश और स्टाइलिश डिजाइन के साथ आता है। नंबर थ्री पर है Poco M3 Pro 5G। Poco M3 Pro budget range में आने वाला पहला 5G फोन है और अभी तक अंडर 15,000 की रेंज में कोई दूसरा ब्रांड अपना 5G फोन नहीं ला पाया है। Xiaomi ने पोको को एंथुसियास्ट मार्केट के लिए प्रीमियम फीचर वाले फोन को लोअर प्राइस पर लाने के लिए लॉन्च किया था और M3 Pro हमारी बेस्ट फोन की लिस्ट में one and only 5G capable phone है।
Poco M3 Pro 6.5 inch के IPS LCD screen के साथ आता है, जिसका रेजोल्यूशन 1080 इंटू 2400 है। आजकल अंडर 15000 के प्राइस कैटेगरी में brand super AMOLED display provide करते हैं, बट पोको ने M3 Pro में हमें IPS LCD दिया है, जो कि फोन का वीक पॉइंट है। इस डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट का सपोर्ट है और 180 हर्ट्ज के टच पोलिंग के साथ आता है। लिस्ट के दूसरे फोन के मुकाबले M3 Pro के स्क्रीन की ब्राइटनेस नोटिसेबली कम महसूस होती है। फोन बैटरी बचाने के लिए इंटेलिजेंटली अपना रिफ्रेश रेट एडजस्ट कर सकता है। अगर आप सिक्सटी हर्ट्ज का कॉन्टेंट देखते हैं तो इसका रिफ्रेश रेट भी सिक्सटी हर्ट्ज पर आ जाता है। M3 Pro की बिल्ड क्वालिटी ओके है, बट फोन का डिजाइन बहुत ही यूनिक, स्टाइलिश एंड किलर है। पोको ने इस डिजाइन को स्विच ब्लेड डिजाइन का नाम दिया है। इसके बैक पर आपको three D curve design with glossy finish मिलता है और इसका camera बम काफी छोटा सा, इसके जस्ट नीचे में पोको की ब्रांडिंग इस ब्लैक सेक्शन में देखने को मिलती है और फोन के बैक बॉटम साइड में 5G लिखा हुआ दिखता है। फोन ग्लॉसी होने के कारण हमें इसके बैक पर फिंगरप्रिंट के निशान बड़ी आसानी से नजर आते हैं एंड फोन के बैक के लिए प्लास्टिक मटेरियल का यूज किया है, मगर फोन होल्ड करने में बहुत ही कंफर्टेबल फील होता है। फ्रंट साइड फोन की स्क्रीन पर गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन मिलती है और सेंटर में डॉट नॉच दी गई है, जिसका साइज थोड़ा सा बड़ा है और साइड पर प्लास्टिक फ्रेम का यूज किया गया है। 5G को सपोर्ट करने के लिए फोन को पावरफुल प्रोसेसर भी चाहिए पड़ेगा। इसके लिए पोको ने मीडियाटेक का न्यू प्रोसेसर डायमेंसिटी 700 5G use किया है, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, जिसके 2 कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है और 6 कोर 2 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है। ग्राफिक के लिए माली G57 का यूज किया गया है। वैसे तो इस प्राइस रेंज में ये सबसे पावरफुल प्रोसेसर है, लेकिन फिर भी इसमें हमें एंटुतु स्कोर two lakh fifty seven thousand four zero two का मिला है, जो कि हमारी उम्मीद से कम रहा है। फोन में U F S two point two storage का यूज किया गया है, जो कि काफी फास्टर इंटरनल स्टोरेज है और आपके गेम्स और एप्स को तेजी से लोड करने में मदद करेगी। BGMI की सेटिंग में ग्राफिक हाई तक जाता है और फ्रेम रेट भी हाई तक जाता है। गेम की परफॉर्मेंस बहुत ही स्टेबल है और फोन 90 हर्ट्ज पर भी इसे इजीली हैंडल कर लेता है और इसमें हमें कोई हीटिंग इश्यूज भी देखने को नहीं मिलते हैं। फोन में 5000 mAh की बैटरी दी गई है। इस फोन में 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है और इसके साथ 22.5 वॉट का फास्ट चार्जर बॉक्स में इंक्लूडेड आता है। इस चार्जर से Poco M3 Pro 120 minutes में 100% तक चार्ज हो जाता है। Poco M3 Pro हमारे लिस्ट का अकेला फोन है जो कि ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आता है। इसका मेन 48 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा है, जिसका अपर्चर एफ बाय 1.8 है। इसके साथ साथ 22 मेगापिक्सल का macro and depth sensing camera दिया गया है, जिनका अपर्चर एफ बाय 2.4 है। पोको ने कॉस्ट कटिंग के लिए M3 Pro में अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर को निकाल दिया है, जो कि हमें इसके कैमरे में बहुत बड़ा मिसिंग फीचर लगा है। Macro and depth camera daily use में काम में नहीं आते हैं, लेकिन अल्ट्रा वाइड कैमरा हर फोन में मस्ट होता है। सेल्फी के लिए 8 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, जिसका अपर्चर एफ बाय 2.0 है। इसकी क्वालिटी डिसेंट है, मगर ये लो लाइट में थोड़ा सफर करता है। बट Xiaomi की कैमरा ऐप बहुत ही अच्छी है और हमें कई सारे नए फीचर्स देती है। Poco M3 Pro MIUI के लेटेस्ट वर्जन 12 के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड 11 पर बेस्ड है। MIUI अब पहले से ज्यादा कस्टमाइजेबल बन गया है और MIUI 12 के साथ इसमें कई नए फीचर भी ऐड करे गए हैं। पास में पोको अपने फोन में MIUI का कस्टम वर्जन डाल के देता था पोको लॉन्चर के साथ, मगर अब M3 Pro में redmi phones की तरह ही स्टैंडर्ड MIUI दिया गया है। Poco M3 Pro hybrid SIM slot के साथ आता है। इसमें डुअल 5G सिम डाली जा सकती है या फिर एक SD कार्ड और एक सिंगल सिम डाली जा सकती है। M3 Pro में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट रीडर दिया गया है, जो कि इसके लॉक बटन पर ही है। ये इजी टू रीच है और इसकी स्पीड भी अच्छी है। Poco M3 Pro में मोनो स्पीकर दिया गया है, जो कि फोन के बॉटम पर है। इसमें वाइड वन एल वन का सपोर्ट भी है।
अगर हम Poco M3 Pro 5G की प्राइसिंग की बात करें तो इस फोन में दो वेरिएंट आते हैं। इसका फोर जीबी रैम और सिक्सटी फोर जीबी रोम वाला वेरिएंट thirteen thousand nine hundred ninety nine का आता है एंड इसका दूसरा वेरिएंट जो कि सिक्स जीबी की रैम और वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज के साथ आता है, जिसकी प्राइस है fifteen thousand nine hundred ninety nine. Poco M three Pro five G में तीन कलर ऑप्शन आते हैं, cool blue, power black, yellow. इस कलर को कंपनी ने लॉन्च तो कर दिया है बट ये अभी तक परचेस करने के लिए एक भी बार अवेलेबल नहीं हुआ है। Poco M three Pro five G की अवेलेबिलिटी की बात करें तो ये फोन आपको ओनली ऑन फ्लिपकार्ट डॉट कॉम पर मिलेगा, जिसको परचेस करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हमारा नेक्स्ट फोन एक ऑलराउंडर है। ये लेटेस्ट प्रोसेसर के साथ साथ कई दूसरे top of the line feature offer करता है। नंबर टू पर है Redmi Note 10s। ये फोन redmi के सबसे पॉपुलर नोट सीरीज का फ्रेश मॉडल है। ये सीरीज अंडर 15,000 की रेंज में हमेशा से लोगों के बीच में बहुत ही पॉपुलर रही है। नोट 10 सीरीज के साथ Xiaomi ने अपना नया इवॉल्व डिजाइन एस्टेब्लिश किया है, जो कि नोट 10 सीरीज को fresh, bold and hot look देता है। फोन के बैक पर polycarbonate glossy finish three D curve design दिया गया है, जो कि आपको ग्लास जैसा फील देता है, बट वो एक्चुअल में प्लास्टिक मटेरियल से बना हुआ है। मगर आपको बैक साइड की प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। Redmi Note 10s का camera बम काफी है, बट डिजाइन अच्छा है। अल्ट्रा प्रीमियम लिखा है। फोन क्वाड कैमरा सेटअप के साथ आता है। इस फोन में 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, जिसका अपर्चर एफ बाय 1.8 है, और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है, जिसका अपर्चर एफ बाय 2.2 है। इसके अलावा फोन में 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है और आखिर में मैक्रो के लिए 2 मेगापिक्सल का सेंसर। Note 10s में 13 मेगापिक्सल का सिंगल फ्रंट कैमरा है, जिसका अपर्चर एफ बाय 2.5 है और फोन की कैमरा ऐप में मैजिक क्लोन, स्नैप मोड और मूवी फ्रेम जैसे कई और फीचर्स दिए गए हैं। Redmi Note 10s इस प्राइस सेगमेंट में सारे फोन्स में सबसे हाई क्वालिटी की फोटोज लेता है। इसका क्वाड कैमरा सेटअप आपको हर सिचुएशन में हाई क्वालिटी की फोटोज लेने में मदद करता है। Note 10s में 6.4 इंच की सुपर एमोलेड स्क्रीन दी गई है, जिसका रेजोल्यूशन 1080 इंटू 2400 है, यानी आपको इस फोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट मिलेगा। और अगर हम इसके वीविंग एंगल की बात करें तो इसके वीविंग एंगल बहुत ही ज्यादा अच्छे है एंड इस डिस्प्ले का कलर रिप्रोडक्शन भी एग्जैक्ट सही है। और इस फोन की पीक ब्राइटनेस 1100 निट्स तक जाती है, जो कि हमें अंडर 15000 की रेंज की कैटेगरी वाले फोन्स में अभी तक देखने को भी नहीं मिली है, जो कि आपको 10s में मिल रही है। ये नोट 10s के लिए बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है। दोस्तों Redmi Note 10s में आपको super AMOLED screen plus 1100 nits की ब्राइटनेस आपको डेली आउटडोर यूज में बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस देगी। और इस डिस्प्ले की प्रोटेक्शन की बात करें तो ये फोन गोरिल्ला ग्लास 3 से प्रोटेक्टेड है और आपको maximum screen to body ratio देने के लिए डॉट नॉच के साथ डिजाइन करी गई है। Note 10s 5000 mAh की लिथियम पॉलीमर बैटरी के साथ आता है। फोन में फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी है और फोन के साथ 33 वाट का फास्ट चार्जर बॉक्स में इंक्लूडेड आता है, जिसका इंक्लूजन हमें बहुत अच्छा लगा। फोन की बैटरी काफी अच्छी चलती है और हैवी यूज पे भी इजीली फुल डे लास्ट कर सकती है। हैवी गेमिंग और मल्टीटास्किंग के दौरान भी हमें बैटरी में ज्यादा ड्रॉप देखने को नहीं मिला है। मल्टीमीडिया की बात करें तो इस फोन में स्टीरियो स्पीकर दिए गए हैं, जो कि हमारी बेस्ट फोन की लिस्ट में ये अकेला फोन है जिसमें स्टीरियो स्पीकर दिए गए हैं, जो कि आपको मूवी एंड गेमिंग में बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस देंगे। Redmi Note 10s IP53 splash and dust proof certified भी है, यानी थोड़ी बहुत डस्ट एंड गीला होने पर भी आपके फोन को डैमेज होने का कोई खतरा नहीं है।
Note 10s में Xiaomi ने MediaTek Helio G95 का यूज़ किया है। ये एक 12 नैनोमीटर बेस्ड ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, जिसके दो को 2.5 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है और 6 को 2 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है। और जीपीयू के लिए फ़ोन में माली G76 का यूज़ किया गया है। फ़ोन की performance day to day use में अच्छी है और हैवी यूज़ पर भी हमें कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। अगर हम एंटूटू स्कोर की बात करें तो हमें Redmi Note 10s में three lakh twenty nine thousand six seventy six का स्कोर मिला है, जो कि इस रेंज के फ़ोन में काफ़ी अच्छा है। गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करें तो Redmi Note 10s में BGI की ग्राफिक्स सेटिंग HDR तक जाती है और फ्रेम रेट अल्ट्रा तक जाता है। फ़ोन में गेम बहुत ही स्मूथ चलता है और इस पर हाई एंड गेम्स भी स्टेबल फ्रेम रेट और हाई ग्राफिक सेटिंग के साथ अच्छे से रन करते हैं, यानी आपको गेमिंग में कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा। इस फ़ोन के स्टोरेज के लिए Xiaomi ने UFS 2.2 का यूज़ किया है, जो कि हमें इस प्राइस रेंज के फोन में बहुत ही कमी से देखने को मिलती है। 10s two plus one slot के साथ आता है, यानी आप इस फ़ोन में दो सिम प्लस मेमोरी कार्ड एक साथ यूज़ कर सकते हैं। Note 10s में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, जिसकी स्पीड अच्छी है एंड इजीली खुल जाता है। फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और ये यूज़ करने में बहुत ही प्रीमियम फील होती है। फ़ोन के राइट साइड पर इसके वॉल्यूम बटन के नीचे पावर बटन पर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। लेफ़्ट साइड पर सिम ट्रे और टॉप साइड पर देखें तो स्पीकर और आईआर ब्लास्टर देखने को मिल जाएगा। फ़ोन के बॉटम पर इसका speaker, USB type C port और हेडफोन जैक दिए गए हैं। Redmi Note 10s MIUI 12.5.2 के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड के लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉइड 11 पर बेस्ड है। MIUI वैसे तो काफ़ी अच्छा ओएस है, मगर जगह जगह पर आने वाले एड्स की वजह से फ़ोन को यूज़ करने का एक्सपीरियंस बिगड़ जाता है। Redmi Note 10s shadow black, frost white and deep sea blue colour के साथ आता है। ये फ़ोन दो वेरिएंट ऑप्शन के साथ आता है। इसका फ़र्स्ट वेरिएंट जो कि सिक्स जीबी की रैम एंड सिक्सटी फोर जीबी की स्टोरेज के साथ आता है, इसकी प्राइस 14,999 की है। एंड इसका सेकंड वेरिएंट जो कि सिक्स जीबी की रैम एंड वन ट्वेंटी एट जीबी के रोम के साथ आता है, इसकी प्राइस 15,999 की है। अगर हम इसके अवेलेबिलिटी की बात करें तो ये फ़ोन आपको Amazon dot in, Mi dot in और आपके नजदीकी मी होम स्टोर पर मिल जाएगा। और इसको परचेस करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में भी दी गई है। इस बार best phone under 15000 का कंपटीशन बहुत ही टक्कर कर रहा है। Note 10s के किलर फीचर को बीट करना बहुत ही मुश्किल है, मगर हमारा नेक्स्ट फोन में Note 10s के सारे फीचर तो है ही, मगर उसके साथ साथ HDR10 और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट रीडर भी ऑफ़र करता है, वो भी लोअर प्राइस पर। हमारा अगस्त 2021 का best phone under 15000 है Realme 8। ये फोन Realme के सबसे पॉपुलर नंबर सीरीज़ का लेटेस्ट फोन है और इस सीरीज़ के फोन हमारे हर बेस्ट फोन की लिस्ट में रहे हैं। इस फोन के साथ Realme under 15,000 के प्राइस रेंज में quad camera, super AMOLED plus in display fingerprint का कॉम्बिनेशन लाने वाली पहली कंपनी बन गई है। इसका super AMOLED display and in display fingerprint इस फोन का मेन हाईलाइट्स है। Realme 8 को फास्ट बनाने के लिए Realme ने इस प्राइस रेंज के सबसे अच्छे प्रोसेसर का यूज किया है। फोन में Redmi Note 10s की तरह ही MediaTek Helio G95 का यूज किया है, जिसकी वजह से दोनों ही फोन की परफॉर्मेंस काफी सिमिलर है। अगर हम इस फोन के मेन फीचर में से एक की बात करें तो हमें Realme 8 में 6.4 इंच की सुपर एमोलेड स्क्रीन दी गई है 180 हर्ट्ज के टच सैंपलिंग रेट के साथ। इस स्क्रीन का रेजोल्यूशन 1080 इंटू 400 है, जो कि आपको 411 ppi की पिक्सल डेंसिटी देता है। इस फ़ोन के डिस्प्ले में आपको शार्प व्यूइंग एंगल देखने को मिलेंगे और कलर परफेक्टली नेचुरल नज़र आते हैं। एंड इस स्क्रीन में ऑलवेज ऑन का सपोर्ट भी है और आपको इस डिस्प्ले में थाउज़ेंड नीट्स की पिक ब्राइटनेस भी मिलेगी, जो कि सनलाइट यूज़ में बहुत मदद करेगी। Realme 8 का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 83.3% का है और डॉट नॉच होने के कारण स्क्रीन यूज़ करने में काफ़ी इमर्सिव लगती है। Realme 8 में 5000 mAh की बैटरी दी गई है और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी है, जो कि फ़ोन को 65 मिनट में फुल चार्ज कर देता है। 30 वाट का डार्ट फास्ट चार्जर फ़ोन के साथ बॉक्स में ही आता है। फ़ोन के राइट साइड पर इसके वॉल्यूम बटन और पावर बटन दिए गए हैं और लेफ़्ट साइड पर सिम ट्रे जिसमें दो सिम और डेडिकेटेड एसडी कार्ड स्लॉट दिया गया है। एंड टॉप साइड पर कुछ नहीं दिया गया है और फ़ोन के बॉटम पर इसका speaker, USB type C port और हेडफोन जैक दिए गए हैं। Realme 8 में क्वाड कैमरा सेटअप है और इसका डिज़ाइन स्टोव टॉप स्टाइल का है। Realme 8 में मेन कैमरे के लिए 64 मेगापिक्सल का सेंसर दिया गया है, जिसका अपर्चर f बाय 1.8 है। फ़ोन का ultra wide angle camera 8 megapixel का जिसका अपर्चर f बाय 2.3 है। एंड साथ ही फ़ोन में 22 मेगापिक्सल के मैक्रो और डेप्थ सेंसर दिए गए हैं। Realme 8 में सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेंसर दिया गया है, जिसका अपर्चर f बाय 2.5 है। Realme की कैमरा काफ़ी स्टैंडर्ड है, हमें इसमें कुछ खास फीचर्स देखने को नहीं मिलते हैं। फ़ोन के क्वाड कैमरा सेटअप की वजह से इसमें काफ़ी नोटिसेबल कैमरा बम्प है। Realme 8 को फ्लैट सरफेस पर रखने पर यह फ्लैट नहीं रहता है और इसके कैमरास पर स्क्रैचेस आने का खतरा बढ़ जाता है। इसकी वजह से फ़ोन को काफ़ी केयरफुली हैंडल करना पड़ता है। Realme 8 में Realme UI 2.0 है, जो कि Android 11 पर बेस्ड है और कई नए फीचर्स के साथ आता है। बट दोस्तों, हमें एक बात बुरी लगी है, Realme भले से अपने OS में एड्स नहीं दिखाता है, बट वो बहुत सारी pre install third party apps डाल के देता है, जो कि बहुत सारी यूजलेस नोटिफिकेशन देती है और ऐप ड्राइवर में स्पेस भी भर देती है। गेमिंग की बात करें तो फ़ोन में गेम को इनहेंस करने के लिए गेम स्पेस ऐप दी है, जहाँ से आप सारे गेम्स लॉन्च कर सकते हैं। साथ ही गेम बूस्ट और डीएनडी मोड्स को भी ऑन कर सकते हैं। फ़ोन में बीजीएमआई काफ़ी स्मूथ चलता है, इसकी ग्राफिक सेटिंग एचडी तक जाती है और फ्रेम रेट हाई तक जाता है। गेम प्ले में हमें कोई स्लो डाउन या लैग देखने को नहीं मिला है और फ्रेम रेट बहुत ही स्टेबल रहता है। बीजीएमआई के अलावा दूसरे गेम्स के साथ भी Realme 8 अच्छा परफॉर्म करता है। फ़ोन वेल बिल्ड है और यूज़ करने पर बहुत ही स्टडी फील होता है। फ़ोन के बैक साइड के लिए प्लास्टिक मटेरियल का यूज़ किया गया है। इसके बैक पर Realme ने बहुत ही बोल्ड डिज़ाइन का यूज़ किया है। ये बहुत ही रिफ्लेक्टिव फिनिश के साथ आता है और फ़ोन के बैक साइड पर Realme के ब्रांडिंग के साथ साथ कंपनी का डेयर टू लिव मोटो बहुत ही बड़े और बोल्ड फॉन्ट में लिखा गया है। ये ब्रांडिंग बहुत ही एग्रेसिव है और कई लोगों को बुरी भी लग सकती है, स्पेशली अगर आप फ़ोन का सिल्वर कलर वाला वेरियंट लेते हैं तो। साथ ही बैक पर फिंगरप्रिंट और डस्ट के निशान भी आसानी से आ जाते हैं। ओवरऑल फ़ोन काफ़ी लाइट वेट है और अगर आपको इसका डिज़ाइन पसंद नहीं आता है तो आप इस पर कवर चढ़ाकर इसे इजीली हाइड भी कर सकते हैं। Realme 8 Hi-Res audio and HDR10 certified है, यानी इस पर मूवी एंड शो देखने का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा है। साथ ही इसका नॉच कॉर्नर पर होने की वजह से आपको ज़्यादा इमर्सिव एक्सपीरियंस भी मिलेगा। लेकिन ये स्क्रीन सिर्फ़ 60 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट ही सपोर्ट करती है, तो अगर आप 90 हर्ट्ज या उससे ज़्यादा रिफ्रेश रेट के आदी है तो आपको ये फोन यूज़ करने में उतना स्मूथ नहीं लगेगा। फ़ोन दो कलर ऑप्शन में आता है, cyber silver and cyber black. Realme 8 Flipkart dot com पर अवेलेबल है और साथ ही आप इसे अपने लोकल स्टोर से भी खरीद सकते हैं। फ़ोन के four G B RAM and one twenty eight G B ROM वाले वेरिएंट की price fourteen thousand nine hundred ninety nine है and six G B RAM one twenty eight G B ROM वाले वेरिएंट की price fifteen thousand nine hundred ninety nine है। इसके अलावा इसका हाई एंड वेरिएंट भी अवेलेबल है जो कि eight G B RAM and one twenty eight G B के रोम के साथ आता है, जिसकी price sixteen thousand nine hundred ninety nine है।
अगर हम एंटूटू स्कोर की बात करें तो हमें Realme 8 में टू लाख नाइन्टी टू थाउज़ेंड का स्कोर मिला है, जो कि इस रेंज के फोन में ठीक ठाक है। दोस्तों, अब हम इस फोन के सबसे बड़े फीचर की बात करें तो हमें इस फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। ये इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर काफी फास्ट एंड रिस्पॉन्सिव है, एकदम फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर जैसे वर्क करता है। दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे टच करते के साथ फोन फौरन ही अनलॉक हो जाता है। ये इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट होने के बाद भी काफी फास्ट है। तो दोस्तों, अगर आप इन सब फोन्स पर बेस्ट डील चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जा सकते हैं या लेटेस्ट डील्स के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मोबाइल के अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स, क्लॉथ्स, ग्रोसरी जैसे कई और प्रोडक्ट पर लूट, बेस्ट डील्स, ऑफर्स और कूपन्स मिल जाएंगे। तो गाइस, वेट किस बात का है, फौरन जाए और हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। आपको बस अपना टेलीग्राम ऐप ओपन करना होगा और सर्च बार में the phone page type करके हमें ज्वाइन करना होगा। हम लेटेस्ट डील्स डेली डालते हैं तो ग्रुप चेक करते रहे। इसके अलावा हम फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर पर भी है, जिनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आपके लिए अंडर 15000 के रेंज में बेस्ट फोन कौन सा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपके पास कोई सजेशन या वीडियो रिक्वेस्ट हो तो हमारे साथ कमेंट में जरूर शेयर करें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूले। लेटेस्ट फोन के review, टेस्ट और बेस्ट फोन की लिस्ट के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले। आज के लिए इतना ही दोस्तों, see you in the next video. Thanks for watching.